आपको हर कोई पसंद नहीं कर सकता। फैमिली में हर कोई नहीं पसंद कर सकता तो दुनिया में कैसे करेंगे? What is important is that who is going to be there for you in your tough times, who is going to be there for you when you really need that.
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another धमाकेदार video of Ms Spicy Review. में हूं आपके साथ मारिया अली। उम्मीद करती हूं आप बेहतरीन होंगे। शोएब के जाने से मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ा। इजहान मेरे पास है और मेरे पास ही रहेगा, यही हमारे बीच का मुआहिदा है। शोएब की बेवफाई पर सब्र कर लिया था, मुझे पता था कि ये बार बार मुझे धोखा देगा, मुझे बार बार कहा गया, लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी, सिर्फ अपने दिल की सुनी। Sania Mirza का तलाक के बाद पहला एक्सक्लूसिव इंटरव्यू जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से मेरे बेटे के बाद मैं कितनी मजबूत हो गई और अभी मेरा बेटा ही मेरा सहारा है अल्लाह के बाद, और किस तरह से मैं मजबूती के साथ खड़ी हूँ और आगे खड़ी रहूँगी। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई मुझे जलाने के लिए, मुझे तकलीफ़ देने के लिए, मुझे अजियत देने के लिए जो मर्ज़ी जहाँ मर्ज़ी लगाता रहे। सोशल मीडिया एक धोखा है और लोग इसी धोखे में खुश हैं तो रहने दें। Sania Mirza का मज़ीद क्या कहना है, आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक देखें। रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिएगा, हमारी हौसला अफजाई होती है। भारतीय टेनिस स्टार साबिक जो है उनको कहने को दिल नहीं करता क्योंकि जितनी वो फिट है, जितना वो अच्छा जो है उनकी अपीयरेंस है, मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत जल्दी जो है वो टेनिस की दुनिया को खैर बात कह दिया। लेकिन आगे चल के आपको ये भी बताऊंगी कि क्यों उन्होंने इतनी जल्दी जो है रिटायरमेंट ली है। उन्होंने कहा है कि जी माँ बनने के बाद उनको सब्र करना आ गया है। ये शोएब के साथ खुला के बाद उनका पहला इंटरव्यू है। आप सबको पता है किस तरह से सब्र के साथ उन्होंने रमज़ान गुजारा, किस तरह से सब्र के साथ उन्होंने ईद गुजारी। उनके बेटे के बाप ने अपने बेटे से मिलना जो है वो गवारा नहीं किया। ये देखें बच्चों को क्यों आप पीसते हैं, इस दलदल में क्यों डालते हैं। लेकिन शायद सानिया को भी समझ आ गई थी कि उसका बाप जो है उसको मुंह मारने की आदत है, उसको औरतों का शौक़ है, तो अगर मेरा बेटा उसके साथ रहेगा तो वो भी कहीं ना कहीं उसकी इस आदत को अडॉप्ट कर लेगा। मैं आपको बताऊं कि वो कहती हैं कि जी मुझे माँ बनने के बाद सब्र आया है। ज़िंदगी में पैसा और नाम सबसे अहम नहीं, बल्कि ये अहम है कि कौन उनकी मुश्किल में, यानी कि आपकी मुश्किल में आपके साथ खड़ा हुआ है। तो उनकी फैमिली, उनके दोस्त उनके साथ मुश्किल में खड़े हुए हैं। और शोएब जो है जिस तरह से छोड़ के भाग गया, चलें खुला हो गई, लेकिन बच्चे को भी छोड़ के चला गया, बच्चे को भी मुड़ के नहीं पूछा। आप देखें कि बच्चे को इस एज में अपने बाप की कितनी ज़रूरत थी, लेकिन वो तो कॉल से भी गया। Sania Mirza ने साबिक क्रिकेटर शोएब मलिक से अलहदगी के बाद ये पहला इंटरव्यू दिया है। उन्होंने उनसे बड़े सवालात किए गए। उन्होंने कहा कि दुनिया में हर कोई आपको पसंद नहीं कर सकता, आपको अपनी फैमिली में हर कोई पसंद नहीं कर सकता, तो दुनिया में कैसे करेंगे। सबकी अपनी अलग राय होती है, पसंदीदगी होती है और नापसंदीदगी होती है। कहीं ना कहीं वो इशारा जो है शोएब की तरफ कर रही थी कि लोगों की जो है पसंदीदगी बदलती भी जाती है वक्त के साथ साथ। आप देखें इतने सालों के बाद जब दोनों ने फैसला किया था कि रिटायरमेंट की ज़िंदगी दुबई में जो है अकेडमी बना के गुजारेंगे, बेटे को टाइम देंगे, तो वहाँ पर उनकी प्रायोरिटी ही चेंज हो जाती है मर्द की, और वो अपनी बीवी को भी छोड़ देता है, बच्चे को भी छोड़ देता है।
उन्होंने बजाय सोशल मीडिया तनकीद पर बात करते हुए कहा कि वो उन्हें पर्सनल अटैक के तौर पर नहीं लेती हैं। जहाँ पे लोग मुझे जो है बुरा भला कहते हैं, इस वक्त जितना लोगों ने मुझे सपोर्ट किया, मैं इसका जो है अंदाज़ा नहीं लगा सकती थी कि लोग मुझे हर मुल्क से, वो हर मुल्क पाकिस्तान के हवाले से बात करी थी कि जो है उनको इतना प्यार दे सकता है। सानिया का कहना है कि माँ बनने के बाद सब्र करना सीखा है। ज़िंदगी में अगर अच्छे दिन नहीं रहते तो बुरे दिन भी नहीं रहते, और ज़िंदगी में सबसे अहम यह है कि मुश्किल में कौन साथ खड़ा है। यहाँ पर भी वो शोएब के हवाले से ही बात कर रही हैं कि ये वक्त भी गुजर जाएगा। उनकी जो कोटेशंस वगैरह लगाती हैं, वो चीज़ें लगा रही हैं, सब्र के हवाले से उन्होंने बहुत ज़्यादा इस पूरे रमज़ान में बात की है और लोग इससे बड़ा दिल बर्दाश्ता हो रहे थे कि यार देखो, एक मोहब्बत की शादी दो मुल्कों के बीच में, उसने पूरे मुल्क से बगावत करके एक बंदे से शादी की, वो बंदा तो किसी का भी नहीं बन सका। आखिरी दस सालों में अपने अंदर तब्दीली से मुतालिक उन्होंने कहा कि माँ बनने के बाद उन्हें सब्र आया है। और फिर उनसे पूछा गया कि रिटायरमेंट का फ़ैसला क्या आपने सोच समझ के किया है, जल्दी कर लिया है? तो उन्होंने कहा कि जी तीन सर्जरीज़ हो चुकी हैं मेरी, फिर बेटे के बाद मेरी बॉडी इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रही थी कि मैं टेनिस को मज़ीद जारी रखूँ, इसमें जो है मैं रिकवर नहीं कर पा रही थी, इसमें बड़ी मेहनत दरकार है, आपको ट्रेनिंग्स करनी होती हैं और फिर जिस तरह से मुझे रिकवर करना चाहिए था मैं नहीं कर पा रही थी, इसीलिए मुझे इसकी ज़रूरत थी। सानिया ने कहा कि उम्र के साथ साथ ही आपको सब्र भी आ जाता है, खुसूसन मुझे तो सब्र अब जाकर आ चुका है और सब्र के अलावा कोई चारा नहीं होता। ये तब्दीली जो है इसमें मैं खुश हूँ। आप देखें कि आप का आप इस सब्र की बात ही है कि एक शादीशुदा बंदा जिसने बताया आयशा से शादी की थी पहली शोएब ने, और उसके बाद उन्होंने जो भी झूठ सच बोला था सानिया से, झूठ ही बोला होगा कि ये औरत में ज़बरदस्ती मुझसे जो है निकाह कर लिया। सानिया ने सबसे मुखालफत करके इससे शादी की और इसके बाद आप देखें कि इसने दो तीन साल से इसका चक्कर चल रहा था सना के साथ। सना की लव मैरिज थी, तीन महीने बाद ही उसको शोएब में लव नज़र आना शुरू हो जाता है, मतलब तीन महीने बाद ही यार, मतलब बंदा अब क्या करे। उसके बाद ये दो तीन साल शोएब मलिक इस बात पर राज़ी करने में लगे रहे कि पाकिस्तान में रहेगी मेरी बीवी, आपको आपके हकूक़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप यहाँ पे रहिएगा, बच्चा भी हमारे साथ, मतलब इसी तरह मामला हैं। तो उस पर सानिया ने कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैं क्या मुँह दिखाऊंगी, मैं तुम्हें कैसे शेयर करूँ, मतलब मैं सोच भी नहीं सकती कि पूरी दुनिया से लड़के मैंने शादी की और तुम मुझे जो है वो मेरे ऊपर किसी और को फौकियत दे रहे हो। तो ये मामला तय नहीं हो पा रहे थे। फिर सानिया ने अक्लमंदी का मुजाहरा किया, उनको लगा कि शोएब ने तो तलाक देनी ही नहीं है क्योंकि हक महर इतना ज़्यादा रखवाया गया था सानिया की फैमिली की जानिब से, बेचारों को इनसिक्योरिटी थी कि पहली बीवी आ गई है तो कहीं आगे मामलात को ख़राब ना कर दे। तो शोएब दो तीन साल से लगा हुआ था कि भाई ये खुद ही खुला ले ले या ऐसे ही चलता रहे। तो फिर सानिया ने सोच समझ के फ़ैसला किया कि मैं खुला लूँगी ताकि मैं सारा पैसा जो भी हक महर लिखा हुआ है ये अपने जाके जो है ना इससे अपनी नई ज़िंदगी शुरू करे, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास तो इतना पैसा है कि मुझसे तो जो है मुझे इसके पैसों की ज़रूरत ही नहीं है। ख़र्चा तक सानिया ने कहा कि भाई तू ना दे, मैं खुद संभाल लूँगी, तू अपनी नई फैमिली जो है वो शुरू कर। उन्होंने कहा कि मैं पहले बड़ी जज्बाती होती थी, लेकिन अब कोई भी फ़ैसला करती हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा सोचती हूँ, फिर बोलने से पहले भी सोचती हूँ। आपने उनका जो है will power तो देख ही ली है, शोएब ने किस तरह से उनको धोखा दिया, वो चुप रही। उनकी बहन ने ये बात बोली कि आ, हमें बहुत अच्छे से पता है, सबूत हैं हमारे पास, अगर हमने सामने रख दिए तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। तो सबूतों के बगैर ही सारी दुनिया को पता है कि शोएब का करेक्टर क्या है और सना जो है उन्होंने कोई अच्छा काम तो नहीं किया ना। तो वो कहती है मैं नहीं बोलती ज़्यादा। उनका ये भी कहना था कि ज़िंदगी में पैसा और नाम सबसे ज़्यादा अहम नहीं है, मुश्किल वक्त में आपके साथ कौन है। इनकी बहन, इनकी फैमिली, इनके दोस्त खड़े रहे। सानिया ने कहा कि जी हकीकत से हमें हमेशा करीब रहना चाहिए, ऐसे लोग हमेशा साथ होने चाहिए जो सच बोलें। पैसा और शोहरत जो है वो ज़रूरी है, लेकिन ये सब इतना ज़रूरी नहीं है कि हम कहें कि इसके पीछे हमारी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। टेनिस स्टार ने कहा कि स्पोर्ट्स में अच्छे और बुरे वक्त दोनों दिन मैंने देखे हैं, नाकाम होने की सूरत में आप दोबारा खड़े होते हैं, यही असूल ज़िंदगी में भी अप्लाई कर रही हूँ। बुरे दिन और अच्छे दिन में भी हमेशा जो है वो एक जैसा अंतर नहीं रहता, मतलब आते जाते रहते हैं, लेकिन जब बुरा वक्त आता है तो अगले रोज़ इसे बेहतर करने की कोशिश करते हैं अपनी ज़िंदगी के हवाले से, क्योंकि काफ़ी प्यार करती थी वो शोएब से, प्यार करती थी तो इतना कुछ सेक्रीफाइस किया ना। अच्छा जी, आपको बताती चलूँ कि शोएब और Sania Mirza ने अप्रैल 2010 में शादी की थी और शादी के आठ साल बाद 30 अक्टूबर 2018 को उनके यहाँ पहला बेटा इजहान जो है वो पैदा हुआ था। दोनों स्टार्स के दरमियान अलहदगी और तलाक की अफवाहें इब्तदाई तौर पर दिसंबर 2022 में सामने आई थी। ये उस वक्त है जब इनका बड़ा पीक पे अफेयर चल रहा था सना के साथ, तो ये घूमने फिरने दूसरे मुल्कों में जाया करते थे सना के साथ। फिर Sania Mirza पाकिस्तान भी आई थी, उनकी वालदा के सामने सबूत रखे थे, चीज़ें की थी। वालदा इस शादी में शामिल नहीं हुई, वालदा ने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन शोएब पर जो है सना की मोहब्बत का भूत जो है वो सवार है। 20 जनवरी 2024 को शोएब ने अदाकारा सना जावेद के साथ शादी की तस्वीर शेयर की और एक बार फिर से तीसरी बार शादी के बंधन में बंधने की तस्दीक कर दी है। सानिया जितनी मजबूत औरत है, हर औरत को कहूँगी, हर इंसान को कहूँगी, हर मर्द को भी कहूँगी कि अगर आपका पार्टनर आपके साथ ये सब कुछ करता है तो आप मजबूती के साथ चीज़ों को फेस करें, आगे बढ़ें, दरगुजर करें और अल्लाह पे छोड़ दें। आप क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में जाके अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। See you in the next video. जाने से पहले रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, हमारी हौसला अफजाई होती है। Bye bye.